Hello students, this is doctor Himanshu Ojha, आपका अपना College kaka. तो भाई afmc, कई सारे बच्चों का सपना होता है mbbs करना afmc Pune से। फुल फॉर्म की बात करें तो कई लोग आज भी सोचते हैं इसे आर्मी या कुछ सोचते हैं एयरफोर्स medical कॉलेज, पर इसका नाम है armed forces medical college, Pune के अंदर है ये। अब यहाँ एडमिशन होता कैसे एग्जैक्टली, बहुत सारे बच्चे कई बार पूछते हैं कि afmc के फॉर्म आ गए क्या, कब होगा, कैसे होगा। तो भाई नीट से ही होता है, लेकिन प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट है। केवल नीट ही काफी नहीं है, उसके बाद भी कुछ टेस्ट की रिक्वायरमेंट है। उस टेस्ट को कैसे क्लियर करना है वो भी बताएंगे और उसकी टेस्ट सीरीज भी हम साथ में ले आए हैं, क्योंकि बच्चे पूछते हैं हर साल कि हम कहां से प्रैक्टिस करें। चैनल Subscribe नहीं किया तो भाई करके रखो, क्योंकि ऑथेंटिक कंटेंट आपका मिस हो जाता है फिर। और दूसरा, हम जो डिस्क्रिप्शन है वहां पर इसी वीडियो में अगर आप जाएं तो Telegram का लिंक भी देते हैं, जिससे Telegram पे हम हर वीडियो का लिंक भेजते हैं, आप वहां से भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। हर दो तीन दिन में अगर Telegram को चेक करते रहेंगे तो। बात कर लेते हैं afmc की। तो भाई afmc Pune कॉलेज बहुत ही टॉप कॉलेजेस में हम एक कहेंगे। किसके लिए? जिन्होंने ये सोच लिया है कि हमें सर्विस करनी है देश के लिए, और afmc उसी के लिए। हालांकि यहाँ पे सर्विस बॉन्ड होता है, वहीं पर mbbs करने के बाद आपको सर्विस करनी है, तो जिनके जो नहीं कर सकता है टिपिकल सात साल तक नहीं कर सकता है, मत जाइएगा भाई, टिपिकल है इसीलिए अच्छा है, ठीक है। देख लेते हैं कैसे क्या प्रोसेस रहता है afmc का। तो भाई एमसीसी की काउंसलिंग, नीट का एग्जाम होगा आपका, वो नीट का एग्जाम आपको देना है, उसके बाद रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के बाद काउंसलिंग होगी। ऑल इंडिया काउंसलिंग को हम एमसीसी की काउंसलिंग कहते हैं। उसी काउंसलिंग के फॉर्म में, उससे पहले कभी जिक्र नहीं होगा afmc का, उसी काउंसलिंग के फॉर्म को जब हम भर रहे होंगे, जैसे भी अपने नीट का फॉर्म भरा, काउंसलिंग फॉर्म हम जब भर रहे होंगे तो वहां एक ऑप्शन आएगा कि क्या आप afmc के लिए जाना चाहते हैं, आप वहां टिक लगा देंगे, बस इतना सा है। जिनको नहीं जाना है वो टिक नहीं लगाएंगे, और जिन्हें afmc के लिए भी जाना है वो afmc वाले पे टिक लगा देंगे। अब क्या होगा, जितने भी बच्चों ने afmc पे टिक लगाया होगा उन सबका डेटा पहुंच जाएगा afmc के पास। वो शॉर्टलिस्ट करेंगे कुछ बच्चों को। वो कैसे करते हैं, तो हम कह रहे हैं जितने भी इंटरेस्टेड बच्चे उन्होंने टिक लगा दिया, अब टोटल शॉर्टलिस्ट करते हैं वो। अगर हम लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग बात किए तो 1880 स्टूडेंट्स को उन्होंने शॉर्टलिस्ट किया था, 1880 बच्चे। अब वो 1880 जिस जगह पे एंट्री हो जाती है, यानी कि उनमें से 1490 बॉयज और 390 गर्ल्स, जिस जगह पे 1490 बॉयज खत्म, इनका भी एंड हो जाएगा, वही पॉइंट कहलाएगा cut off afmc के लिए, शॉर्टलिस्ट वाला, नॉर्मल नहीं, शॉर्टलिस्ट वाला। यानी अगर 1490 बॉयज में जिन बच्चों ने भरा और सपोज करो 620 नंबर 620 मार्क्स पे आकर के फोर्टीन नाइनटीथ स्टूडेंट वो है जिसने afmc टिक किया था और उसका 620 मार्क्स है। तो 620 तक के, यानी उसके ऊपर वाले बच्चे जिन्होंने afmc के लिए इंटरेस्ट दिखाया वो शॉर्टलिस्ट हुए। ऐसे ही गर्ल्स, क्योंकि गर्ल्स का नंबर कम है इसलिए cut off हाई रहती है। इसी तरह से सीट टोटल कितनी है, 145 प्लस 5 सीट्स। जो प्लस 5 है वो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की स्पॉन्सर्ड सीट्स हैं जो कि अदर फॉरेन कंट्रीज के स्टूडेंट्स के लिए। 145 सीट्स यहां से आएंगी, जिनमें से 115 बॉयज, 1490 को उन्होंने शॉर्टलिस्ट किया है, वहां पर बुलाया जाता है पुणे, बुला करके वहां उनका एक इंग्लिश का टेस्ट जिसको हम ToELR कहते हैं, और एक नॉर्मल साइकोलॉजी का टेस्ट होता है, इंटरव्यू होता है, ये सब चीज़ें वहां पर होती है, medical test होता है, फिटनेस जो जो चाहिए, जो जो पैरामीटर्स इसी वीडियो में सारी बात करेंगे वो है या नहीं है, वो सब चीज़ों के ऊपर, ठीक है। तो उनके बाद 145 टोटल, जिनमें से 115 बॉयज और 390 में से 30 गर्ल्स को फाइनल सिलेक्शन मिलता है। अगर कम रह जाते हैं, जिन्होंने शॉर्टलिस्ट किया था पहुंचे नहीं वहां पे, टोटल बच्चे पहुंचे, उनमें से जो टेस्ट हैं उनको प्रॉपर क्लियर नहीं कर पाए, मेडिकली फिट नहीं थे, कुछ सीट बच गई, तो वही बच्चे जो शॉर्टलिस्ट थे उन्हीं में से और बच्चों को बुलाया जाता है, सेकंड लिस्ट निकाली जाती है, इसके नीचे cut off आती है थोड़ी और, और एक और वो लिस्ट निकालते हैं और बुलाते हैं वहां पर। इसी तरह से जो यहां से आ गए, इनमें सेलेक्ट नहीं हुए, इनको कह दिया सिलेक्शन के लिए, लेकिन इन्होंने अपने डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किए, तो इन्हीं में से जो 115 के ऊपर 116, 118, 120 नंबर पे जो बच्चा रह गया उनकी सेकंड लिस्ट आती है, यानी कि वो वेटिंग लिस्ट में, अगर इनमें से कोई एडमिशन नहीं लेगा तो उनका सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो ये होता है टोटल। अब बात करें 10 सीट्स रिजर्व हैं एससी और एसटी कैंडिडेट्स के लिए। फीस की बात करें, टोटल फीस ही 90,000 है भाई, टोटल फीस, कंप्लीट फीस बोल रहे हैं हम, और उनमें से भी कई सारी चीजें उनको मिलती है, कुछ चीजों का पैसा वापस मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से। तो एक बहुत हम बेस्ट कहेंगे इन चीजों को, सर्विसेज को, तो बहुत कम फीस में टोटल mbbs हो रही है आपकी, लेकिन टफ है वहां पे पहुंचना, ये भी मैं आपको बता देता हूं। अब पूरे प्रोसेस को समझिए। एलिजिबिलिटी की बात करें तो 50% मैथ्स में कब, 10th क्लास में, 12th में तो मैथ्स थी नहीं, बायो थी आपके पास में, या होगी मैथ्स तो भी एक अलग बात है, बट 10th क्लास में 50% मैथ्स में होने चाहिए, ये क्राइटेरिया मांगा जाता है। 10+2 यानी 12th क्लास में फर्स्ट अटेम्प्ट में आपने 12th क्लियर किया हो, यानी वो बच्चे बाहर हो जाएंगे जिनके 12th उन्होंने दो, दो बार में दिया है, ठीक है ना, या पहले साल में उनके कंपार्टमेंट आ गई, फेल हो गए, अगले साल किया, फर्स्ट अटेम्प्ट में किया होना चाहिए। एज क्राइटेरिया याद रखें, 17 टू 24 ईयर एज पर लास्ट ईयर हम कह रहे हैं। इस बार अगर कोई भी चेंजेस आएंगे तो आपके सामने होंगे। नीट में आप अपर एज लिमिट नहीं कहते हैं, बट afmc में अपर एज लिमिट है, यानी एक जनवरी 2001 से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2007 के बीच इस साल, इस साल जो बच्चा एग्जाम दे रहा है, अगर वो इसके बीच में उसका बर्थ हुआ है तो वो एलिजिबल है, ये आप समझ लीजिए, ठीक है। सिलेक्शन नीट स्कोर पे, नीट स्कोर की वजह से ही शॉर्टलिस्ट हो रहे हैं बच्चे। जो शॉर्टलिस्ट हुए उनको पुणे बुलाया जाता है, वहां जाके उनका ToELR यानी कि test of English language comprehension logic and reasoning, जो कि कंप्यूटर बेस्ड होता है, सीबीटी होता है, ये टेस्ट वहां पर कंडक्ट किया जाता है। अब ये कैसा होगा, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, प्रैक्टिस कहां से करें, तो हमने एक टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी है, इसी वीडियो के लास्ट में आपको बता देंगे। तो जिन बच्चों को चाहिए नीट के बाद में, क्योंकि इसीलिए हम टेस्ट सीरीज भी नीट के बाद में करेंगे, पहले आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, पहले तो आप नीट दीजिए। नीट होने के बाद पांच मई के बाद हम ये टेस्ट सीरीज लाएंगे पांच छह टेस्ट के लिए, आपकी प्रैक्टिस के लिए। ऐसे ही वहीं पर होता है पीएटी, <clears throat> जिसको हम कहते हैं साइकोलॉजिकल असेसमेंट टेस्ट, जहां पर पांच ऑप्शंस होते हैं। मैं बता दूंगा कैसे कैसे ऑप्शंस होते हैं। इसका स्कोर मायने नहीं रखता, ये आपका साइकोलॉजी टेस्ट करने के लिए कि आप किस तरह के इंसान हैं, ठीक है। एक होता है इंटरव्यू। <clears throat> इंटरव्यू में जो आपके सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस है वो भी पूछ सकते हैं। जैसे आपसे पूछ लिया कि आपका बेस्ट सब्जेक्ट कौन सा, आपका हो गया बायो है, बायो में आपका कौन सा टॉपिक सबसे बेस्ट है, वहां पे बैठे हुए हैं जो टीचर्स भी बैठे हैं कुछ, तो वो आपसे वहां से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और जनरल भी आपके सिटी से रिलेटेड, आपके स्टेट से रिलेटेड आपको कितनी अवेयरनेस है, और यहाँ पे मेनली कॉन्फिडेंस चेक किया जाता है, ये भी हम बता देंगे अभी। medical एग्जाम होता है, इसकी सारे क्राइटेरिया हमने इस वीडियो में कवर किए हैं। अगर उसे आप फुलफिल नहीं करते हो तो भी सिलेक्शन नहीं होगा आपका। तो ये सारी चीजें हैं। आगे बढ़ते हैं, नीट cut off की बात करें, जो शॉर्टलिस्ट होते हैं बच्चे, अगर हम पिछले तीन चार साल का ट्रेंड देखें तो बॉयज की लगभग 615 से 625 के बीच में आती है। हालांकि दो साल पहले 608 भी आ गया था, क्योंकि शॉर्टलिस्ट बच्चे जो हुए थे उनमें से अधिकतर बच्चे फाइनल के लिए नहीं आगे अच्छा कर पाए, तो ये थोड़ी डाउन हो गई। गर्ल्स में थोड़ी ज्यादा रहती है, रीजन मैंने बताया गर्ल्स की सीट कम है, तो 625 टू 650 तक चल जाती है गर्ल्स की cut off. ये कौन सी cut off है? जिसपे शॉर्टलिस्ट किया है आपको, लेकिन आगे के इंपॉर्टेंट स्टेप है उसके बिना सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। अब कैसे सिलेक्शन हो रहा है, तो ToELR जो है, जो इंग्लिश का टेस्ट है, वो 80 मार्क्स का है, 40 क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन दो मार्क्स के हैं और हर गलत आंसर पे आपका 0.5 मार्क कट जाएगा, आधा नंबर कट जाएगा। बीस इंग्लिश के क्वेश्चन आते हैं, बीस लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन आते हैं, टोटल 40 में से, टोटल 40 में से 20 इंग्लिश, 20 लॉजिकल रीजनिंग। और ये प्रैक्टिस हम करवाएंगे हमारे टेस्ट सीरीज में, जहां पर इस तरह का पेपर बनेगा, ठीक है। 80 मार्क्स, टाइमिंग होती है 30 मिनट की, केवल 30 मिनट में आपको ये 40 क्वेश्चन करने होते हैं, ऐसा है। आगे अगर हम कहें इनमें आपको बेसिकली किसकी तैयारी करनी है तो एंटोनिम्स देख लीजिए, सिनोनिम्स देख लीजिए, कॉम्प्रिहेंशन देखिए, ग्रामर देखिए, नंबर सीरीज, जो रीजनिंग की बात करें, नंबर सीरीज, पिक्चर सीरीज, इस तरह के क्वेश्चंस जो मोस्ट कॉमन है वो मैंने आपको बता दिया, बट ऐसा नहीं केवल यही, और भी इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो आएंगे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें पीएटी, जो कि मैंने कहा इसके मार्क्स नहीं होते हैं एग्जैक्टली कोई, ठीक है, 60 क्वेश्चन है, 30 मिनट है, लेकिन मार्क्स नहीं है कुछ, 30 मिनट में 60 क्वेश्चन दिए हैं लेकिन मार्क्स नहीं है, क्योंकि ये जनरल देखता है कि आप किस तरह के इंसान हैं, आपके जो साइकोलॉजी है वो क्या कहती है, तो उसी के लिए ये एक पीएटी होता है। यहां पर आपको हर क्वेश्चन में 5 ऑप्शन मिलते हैं। एक होता है स्ट्रांगली एग्री, एक होता है एग्री, एक होता है न्यूट्रल, एक है डिसएग्री और एक है स्ट्रांगली डिसएग्री। तो मैंने कहा इसके कोई मार्क्स नहीं है, बट इतने करने होते हैं, क्वेश्चन होते हैं रिलेटेड टू सोशल लाइफ, ठीक है, सोशली, पॉलिटिकल, बिहेवियरल और इसी तरह से करंट अफेयर की बात करें, आज कहाँ देश में दुनिया में कहाँ क्या चल रहा है, उससे रिलेटेड कोई पॉइंट आपसे पूछेंगे और देखेंगे कि क्या आप उसको एग्री कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, ठीक है, कि ऐसा होना चाहिए नहीं होना चाहिए, कैसा क्या। तो ये इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं और मैंने कहा इसके कोई मार्क्स नहीं है, इसलिए ऐसा सच डरने की बात नहीं है यहाँ पे। अब 720 आपके नीट में मार्क्स टोटल है, यानी मैक्सिमम मार्क्स 720 है। 720 प्लस 80 ToELR के टोटल मिला के हो गए 800 मार्क्स। इसको डिवाइड कर देते हैं 4 से, यानी आ जाता है 200 मार्क्स। तो 200 मार्क्स मैक्सिमम है। सपोज किसी बच्चे के नीट में 720 में से 650 मार्क्स आ गए, यहां पर जो ToELR टेस्ट हुआ 80 में से उसके मार्क्स रहे लेट्स से 60, तो या 70 हो गए, चलो, तो ये था 650, यहां पर आया 70, कुल मिलाकर के वापस हो गए उसके 720। कितने में से? 800 में से, 800 में से 720, तो इसको डिवाइड कर दो 4 से, 720 को क्या कर दिया फिर से 4 से डिवाइड कर दिया। अब आपके पास में लाइक 180 आपके मार्क्स है अगर 200 में से, तो मैक्सिमम में से कितने मार्क्स आए, वहां से फिर वो बच्चा जो है वो आगे लेवल पे, यानी उसके जो फाइनल मार्क्स होते हैं कि कौन कौन से बच्चे सेलेक्ट हुए, उसमें वो स्कोर टोटल माना जाता है। अब उस 200 में से आपके 180 आए, अब नेक्स्ट है मेरिट लिस्ट बनेगी जिसमें 50 मार्क्स इंटरव्यू के होंगे। अब 50 में से आपको मिले 40, पहले 180 थे तो 220 हो गए आपके 250 में से। ये टोटल क्राइटेरिया है। 250 टोटल ले आएंगे लास्ट में, उसमें से किस बच्चे के कितने नंबर आ रहे हैं वो शॉर्टलिस्ट होंगे। स्टार्टिंग जितनी सीट्स हैं उतने बच्चे जो नीचे रह जाएंगे, और ऊपर वालों ने अगर नहीं लिया एडमिशन जो शॉर्टलिस्ट हुआ था, जो फाइनली 250 वाली लिस्ट में भी था उसके नहीं हुए, तो उसको नेक्स्ट जो बच्चा आएगा जो वेटिंग लिस्ट में उसको नंबर मिलेगा, ठीक है। अब इंटरव्यू में हमने क्या कहा, जनरली जो क्वेश्चन पूछते हैं <clears throat> पूछ सकते हैं आपसे सब्जेक्ट रिलेटेड भी कि आपको कौन सा सब्जेक्ट पसंद है, वहां से कोई क्वेश्चन। बेसिकली आपकी नॉलेज चेक होती है। अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो सिंपली सॉरी बोल दीजिए रादर देन गलत बताने से। इसी तरह से आपसे पूछ सकते हैं कि आप कौन सी सिटी से आते हैं, उस सिटी का क्या फेमस है। अगर वो जानते हैं उसके बारे में तो कुछ पूछेंगे कि अच्छा ये वहां पर ऐसा फेमस होता है, क्यों है, इसका नाम ऐसा क्यों पड़ा, इस तरह की कोई भी चीज आपसे पूछ सकते हैं। फैमिली से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपके डिस्ट्रिक्ट, आपके जो स्टेट है उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एक क्वेश्चन बहुत जरूरी ये पूछते हैं कि afmc आप क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। जो हमने बच्चों से बात की जो अब तक हमारे यहाँ से सिलेक्ट हुए हैं, बहुत सारे बच्चे पेड काउंसलिंग से हमारी सिलेक्ट हुए हैं, afmc मिला है उन्हें, तो क्या उनको afmc क्यों जानना चाहते हैं, क्यों आना चाहते हैं, want, why they want to join afmc। तो एक अच्छा स्ट्रॉन्ग आंसर आपके पास में होना चाहिए। और मैं ये कहूंगा जो सर्विस करना चाहता है देश के लिए वो afmc में जाएगा। इसी तरह से पीसीबी रिलेटेड क्वेश्चन हमने कहा ऑलरेडी आ सकता है, कॉन्फिडेंस मेनली चेक किया जाता है। तो ये होता है टोटल तरीका afmc में जाने का। अब क्योंकि चैनल ऑथेंटिक है, कोई भी बात हवा में हम नहीं करते। बच्चे कई बार सोचते हैं कि कोई प्रूफ होगा तो हम लास्ट ईयर के ब्रोशर की बात कर लेते हैं भाई। तो ये लास्ट ईयर afmc का ब्रोशर है, यहां पर वो सारी चीजें जो अभी हमने कहा था कि ToELR एंड PAT टेस्ट होगा, जिसमें से ये सीबीटी बेस्ड यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होते हैं, है ना। नीट वही 80 मार्क्स जो जो भी हमने बात की वो सारा लिखा है, फाइनल स्कोर 200 में से प्लस 50 मार्क्स इंटरव्यू, ठीक है, वो सारी चीजें यहाँ पे दे रखी हैं। इसी तरह से <clears throat> 1 जनवरी 2000 से लेकर इस बार हमने कहा 2007 तक के बीच में, यहाँ 1 हो जाएगा, 2001 हो जाएगा ये, ठीक है। 2001 क्यों हो जाएगा? क्योंकि ये लास्ट ईयर का, ये लास्ट ईयर का है, ठीक है। हमने कहा ये लास्ट ईयर का ब्रोशर है, इस साल क्या हो जाएगा, 2001 टू 2007 हो जाएगा। इसी तरह से अब सब कुछ यहाँ पे दिया है कि कैसे कैसे क्या होना चाहिए, जो अभी हमने आपको बताई वो सब चीजें सेम है। नंबर ऑफ सीट्स हमने बताई 145, 115 बॉयज, 30 गर्ल्स और 5 सीट जो है वो रिजर्व होती हैं। इसी तरह से अगर हम बात करें जो सारे अलग-अलग ToELR और PAT इन सबको क्रैक करता है लास्ट में, उसी का प्रॉपर चीजों को देखते हुए फाइनल उनका लिस्ट बनेगी, ठीक है ना। इसी तरह से आपके लिए फिर से ये जो पॉइंट है मैंने स्पेशली स्टार्टिंग में भी बोल दिया आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। 7 साल की सर्विस करनी ही पड़ती है, कोई ऑप्शन नहीं है कि आप ये पैसे दे दो और बॉन्ड को तोड़ दो, या पैसे के लिए काम नहीं कर रहे हैं। आप पे बहुत इंपॉर्टेंट उन्होंने इन्वेस्ट किया है, सिखाया है आपको, तो आप सर्विस करेंगे जो हम कह सकते हैं डिफेंस है उसके अंदर प्रॉपर सर्विस करनी है वहां डॉक्टर बन के, ठीक है ना, और ये इंपॉर्टेंट है। तो A F M, A F M S यानी armed forces medical services seven years की कंपलसरी है जो करनी ही है, ठीक है। और at the time of admission बोला जा रहा है कि एक बॉन्ड भरवाया जाता है पैंसठ लाख रुपए का। कोई बच्चे ने अगर ये सर्विस नहीं की 65 लाख रुपीस उसे देने पड़ेंगे, उसका बॉन्ड साइन करते हैं कि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपको ये पैसा देना पड़ेगा, ठीक है ना, याद रखना। इसी तरह से <clears throat> कुछ और पॉइंट्स की कैसे कैसे टाइम टू टाइम क्या क्या आपको रहना चाहिए, क्या क्या होना चाहिए, ठीक है, और क्या चेक करते हैं आपके medical टेस्ट के अंदर, फिटनेस टेस्ट में, वो एक बार जरूर देख लो आप। तो वहीं पर medical बोर्ड बैठेगा, <clears throat> वो चेक करेगा। Free from serious deformity and maldevelopment, there should be no scoliosis, spina bifida and other skeletal deformities apparent or on clinical examination, याद रखिएगा। Uh, there should be no impediment of speech, there should be no sign of functional या organic disease of the heart and blood vessels, there should be no evidence of active pulmonary TB or any sequelae due to pulmonary TB or any other chronic disease of the lung. X-ray chest will be taken for this purpose. इसी तरह से there should be no evidence of any disease of the digestive system including any abnormality of the liver and spleen. Uh, इसके लिए ultrasound exam USG of the abdomen will be done. <clears throat> Abdomen को आपको एब्डोमेन का यूएसजी करवाया जाता है। Next, there should be no inguinal hernia and tendency there to hydrocele or definite varicocele or any other disease or defect of the genital organs, वो भी चेक किया जाएगा प्रॉपर। इसी तरह से अगर ऑपरेटेड हुआ है हर्निया का तो वो मेडिकली फिट कब माने जाएंगे? More than 12 weeks has elapsed since operation. एक तो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ देना पड़ेगा इसके लिए। General tone of the abdominal musculature is good, there has been no recurrence of the hernia, वापस होने की कोई ऐसी चांस नहीं दिख रही है। A gynecological and ultrasound examination will be carried out for the female candidates. इसी तरह से फिर कुछ पैरामीटर्स हैं, चेक कर लीजिए अभी, जिससे ऐसा ना हो कि हमें afmc के लिए जाना है लेकिन हमको पता ही नहीं है। हम क्यों ऑथेंटिक कंटेंट लाते हैं? क्योंकि इंटरनेट भरा पड़ा है, यूट्यूब भरा पड़ा है चीज़ों का, लेकिन एक्चुअली जो बच्चों को चाहिए वो होता ही नहीं है। इसलिए हमें ऐसे वीडियोस बनाने पड़ते हैं जो बच्चों को हेल्प करे। तो भाई <clears throat> there is no fistula और evidence of piles, there is no disease of the kidney including glycosuria और albuminuria, there is no disease of the skin, there is no active latent और कॉन्जेनाइटल एसटीडी और एचआईवी इन्फेक्शन।
There is no history of epilepsy and any mental and psychiatric disorder नहीं होना चाहिए, ध्यान रखें। There is no squint or any other morbid condition of the eye and eyelids. There is no active trachoma or its complications. There are no enlarged gland जैसे lymph nodes in the neck and other part of the body. The height and weight वो क्या-क्या होना चाहिए देख लीजिए फॉर मेल कैंडिडेट्स, और इसलिए वहां पे कैडेट बोलते हैं। देखिए जो आप सेलेक्ट होते हैं तो मेडिको हर जगह पे कहते हैं, यहां आपको बोलते हैं कैडेट। तो मेल कैडेट्स क्या है? The minimum height required for entry into AFMS for male is 157 centimeter. Candidates अगर हिल एरिया के हैं या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के हैं तो 152 सेंटीमीटर तक भी चलेगा, ठीक है। And allowance for growth of 2 centimetre will be made for candidates below 18 years. अगर एग्जामिनेशन है उस समय 18 साल से कम के हैं तो 2 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन भी मिल जाता है क्योंकि उनकी हाइट बढ़ने की चांसेस हैं। <clears throat> Female cadets, the minimum height that is again 152 centimetre, अगर, अ, नॉर्थ ईस्ट पार्ट से हैं या हिली एरिया से है तो 147 सेंटीमीटर और 18 ईयर से कम है तो 2 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन है। वेट स्टैंडर्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो बॉडी मास के अकॉर्डिंग होना चाहिए, ठीक है। और ये इसको अगर हम देखें बॉडी मास को तो body mass index should be below 27, waist hip ratio should be below 0.9 for male and 0.8 for females, waist circum, uh, circumference should be less than 94 centi, uh, sorry, 94 for male and 89 centimeter for female. All biochemical metabolic parameters should be within normal limits. आप ये मानिए कि आप जैसे डिफेंस देखते हैं कि डिफेंस में अगर सिलेक्शन चाहिए तो आपका ये सारी चीजें होती हैं, इसी तरह से आप डॉक्टर बन रहे हैं लेकिन किस में जा रहे हैं, सर्विसेज के अंदर, आर्म्ड फोर्सेस में। तो इसलिए ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट। कई लोग कहते हैं ये क्यों, तो भाई करना तो आपको काम आर्म्ड फोर्सेस में, तो उनके तो आपको नियम सारे मानने पड़ेंगे, फिट होने चाहिए आप बिल्कुल। ये <clears throat> आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं अपने पास में, या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका कि कितना मिनिमम वेट होना चाहिए अगर आपकी हाइट कितनी है। ये मेल्स के लिए ये चार्ट, ये चार्ट मेल्स के लिए है कि अगर 150 सेंटीमीटर है तो 40 मिनिमम वेट होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं। 151 है तो 40, यानी ये सारी चीज लिखी हुई है, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आपको पूरा टाइम दे रहा हूं, और इसे बाद में चेक कर सकते हैं आपके हाइट के अकॉर्डिंग आपका वेट सही है क्या, ठीक है। इसी तरह से इस पूरे चार्ट को आप देखिए, ये मेल्स के लिए है चार्ट, ऐसे ही हम फीमेल्स के लिए चार्ट दिखा देते हैं। नेक्स्ट, ये अभी मेल्स वाला ही चल रहा है ऊपर, ठीक है, ये अभी मेल्स का ही चल रहा है, बचा हुआ नेक्स्ट 188 से वन, 200 सेंटीमीटर हाइट वालों के लिए, इसको और बड़ा कर दिया जाए जिससे आप प्रॉपरली देख सकें।
देख लीजिए भाई और स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिससे आपको पूरा देखने का मौका मिले। ऐसे ही चेस्ट सरकम सरकमफेरेंस जो है, no minimum chest circumference is specified, chest expansion should be 5 centimetre. जब एक्सपेंड करते हैं तो उसको 5 सेंटीमीटर होना चाहिए और मोर, ठीक है ना, ये ध्यान रखें, इतना एक्सपेंशन होना चाहिए। <clears throat> अब फीमेल्स के लिए जो चार्ट है वो देख लीजिए भाई, ये फीमेल के लिए चार्ट है 145 से 159 हाइट के लिए कौन कौन सा कितना कितना वेट होना चाहिए। इसी तरह से ये आगे बचे हुए फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। अगर एज 20 टू 25 ईयर है लास्ट वाला कॉलम उसके लिए तो इतना और रिलैक्सेशन मिल जाएगा, ठीक है ना। 20 से कम है तो ये वाला, ये भी आप देखते चलें किसके लिए कितनी कितनी जरूरत है मिनिमम वेट की, ठीक है ना। ये सारा आप चेक करें प्रॉपर, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। नेक्स्ट, फिर इसके बाद क्या क्या रहता है भाई और क्या क्या medical कंडीशंस की जरूरत है वो भी देख लीजिए। तो minimum 14 dental points are essential and candidate should be free from severe pyorrhea and advanced caries, ठीक है, दांतों के लिए भी। There should be no ear discharge and no perforation of the eardrum, nasal septum. There should also be no hard wax in the ear canal obstructing the view of the eardrum. अगर सारी चीज ओके है तो बेटर होता है आप जाने से पहले ईयर वैक्स बिल्कुल क्लीन करवा लीजिए, ठीक है ना। तो ये भी एक बहुत बेटर तरीका रहता है। विजुअल स्टैंडर्ड्स कितने होने चाहिए भाई? Uncorrected V A six by thirty six and six by thirty six, B C V A six by six and six by six, ठीक है। इसी तरह से मायोपिया लेस देन और equals to three point five zero D including maximum astigmatism इतना हो सकता है, ठीक है ना, plus minus two point zero D. Hypermetropia की बात करें तो अगेन 3.50 यही चीज मैक्सिमम, ठीक है, वही चीज। ऐसे ही कलर विजन CP2, LASIK और इक्विवेलेंट अगर हुआ हुआ है तो लेजिक नॉट परमिटेड, याद रखना 20 साल से छोटे और लेजिक करवा रखा है अलाउड नहीं है। इसी तरह से earlier procedure like radial keratotomy और equivalent will be permanently unfit. However, in order to be made fit, the following criteria क्या क्या होना चाहिए? Age more than 20 year at the time of surgery, minimum 12 months post LASIK हो चुका हो, central corneal thickness equal to और more than 450 micro, axial length by 10 L master equal to और less than 25 mm, residual refraction of equal to और less than plus minus 1.0 D, ठीक है, नॉर्मल हेल्दी रेटिना होना चाहिए। Any candidate who has undergone any kerato refractive procedure will have a certificate from the center where he she has undergone the procedure specifying the date and type of surgery. ये सब चीजें भाई, है ना। तो ये सारी बात होती है हियरिंग स्टैंडर्ड्स की बात करें कि क्या क्या होना चाहिए कानों के लिए, हियरिंग स्टैंडर्ड्स की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। Hearing acuity will be assessed for the conversational voice by speech test करवाया जाएगा। If required, audiometry records will also be taken. The candidate should be able to hear a forced whisper with each ear separately, standing with his or back to the examiner at a distance of 610 centimeter. तो घर पे भी आप ये कर सकते हैं चेक करके। In a reasonably qui-, uh, quiet room. The distance at which the candidate repeats 50% of the words correctly will be noted at CV. Detailed assessment of hearing acuity will be performed wherever indicated. तो भाई ये पूरी जानकारी थी afmc के लिए। अब बात आती है कि सर ठीक है, हमने नीट में स्कोर भी अच्छा कर लिया, हमारा बाकी चीजें भी ओके है, लेकिन ये जो इंग्लिश का टेस्ट है टीओ, जो ToELR वाला, वो हम कैसे प्रैक्टिस करें? तो पहली बार ऐसा है कि afmc के लिए भी हमने एक टेस्ट सीरीज निकाली है उन बच्चों के लिए जो अच्छे से कर सकते हैं। 299 रुपीज में 5 से 6 टेस्ट हम करवाएंगे और आफ्टर नीट करवाएंगे, अभी नहीं, नीट आप पहले दे लीजिए उसके बाद में करवाए जाएंगे। ये टेस्ट सीरीज की हम बात कर रहे हैं। इसके लिए हमारा ऐप होता है NEETkakaJEE, जो प्ले स्टोर पे एंड्रॉइड में होता है, उसे आप डाउनलोड करिए। अगर आपके पास आईफोन है तो घर में किसी और के पास एंड्रॉइड होगा, उसमें आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद में आप जब लॉगिन करेंगे अंदर, यहाँ पे टेस्ट सीरीज लिखा है, टेस्ट सीरीज में जाएंगे तो बहुत सारी हमारी टेस्ट सीरीज हैं, अभी भी चल रही हैं, मेजर टेस्ट सीरीज, माइनर, कई सारी चल रही हैं, ठीक है। बायोकेम की केवल टेस्ट सीरीज चल रही है, बायो और केमिक-, अ, chemistry के लिए, तो बहुत सारी है हमारी। एम्स नर्सिंग के लिए भी हमने निकाली थी। इसमें एक यहाँ पे आपको afmc दिखेगा, आप ज्वाइन पे जाएंगे, ज्वाइन करेंगे तो आपके फोन में व्हाट्सएप पे एक मैसेज आया था, उसको क्लिक करिए, ऐसे पहुंच जाएंगे आप। और यहाँ पे 299 रुपीज, कोई कूपन का आपको कुछ यहाँ पर नहीं लगाना है, सीधा आप परचेज कर सकते हैं। चाहे तो अभी पहले भी करके रख सकते हैं, चाहे उस समय करके रखिए, लेकिन आफ्टर नीट ये टेस्ट करवाए जाएंगे। इसी तरह से हमारी पेड काउंसलिंग, जो बच्चा चाहता है कि हमसे पूरी काउंसलिंग करवाए, पेड काउंसलिंग लास्ट राउंड तक हमारा साथ उसको मिले अभी से लेके, सही बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हम स्टूडेंट्स को यूट्यूब पे दे पाते हैं, कई सारी होती है जो हम नहीं भी दे पाते हैं, तो वो हमारे पेड काउंसलिंग वाले बच्चों को मिलती रहती है। तो ऐसे में आने वाले टाइम में जैसे हम पेड काउंसलिंग की बच्चों को बहुत सारी चीजें देंगे, cut off से लेकर के और बाकी सारी चीजें, अप्रैल में, मई में हम उनको बहुत सारी चीजें बताएंगे। तो अगर चाहिए कि अभी से हमको साथ देना है, लास्ट राउंड तक हम पूरी हेल्प करें आपको, प्रॉपर आपको गाइडेंस दे, गवर्नमेंट कॉलेज में जाना है तो प्रेफरेंसेस बना करके दें, प्राइवेट में जाना है तो आपको एक हम लोग ये एडवाइस दें कि कौन से कॉलेज कहाँ कितनी फीस में, जिससे आपको डिस्कस करके बेस्ट से बेस्ट कॉलेज में पहुंचा सके, प्रॉपर हेल्प करें। और अब्रॉड काउंसलिंग, बाहर mbbs करना है, यहाँ के लिए इंडिया के लिए उतनी फीस नहीं है, तो भी हमारा काउंसलिंग प्लान ले सकते हैं। दो प्लान्स होते हैं हमारे। ये वेबसाइट है हमारी W dot college kaka dot com, उस पर जा सकते हैं। जैसे ही जाएंगे बाय प्लान आ जाएगा, बाय प्लान में जाएं, बाय प्लान में ये दो ऑप्शन है, plan one plan two. Plan one is for government college counselling, MBBS, BDS, AYUSH, BMS, BHMS, इनके लिए ना फर्स्ट प्लान केवल गवर्नमेंट कॉलेज। 7500 अभी इसका प्राइस चल रहा है, जो कि डबल हो जाएगा बहुत जल्दी। पेड काउंसलिंग प्लान टू जो है 15,000 का भी है, डबल हो जाएगा, 30,000 का हो जाएगा कुछ समय में। इसमें मिलेगी गवर्नमेंट, प्राइवेट, डीम्ड सब कुछ, और अब्रॉड भी, ये सब इनमें ही है प्लान टू में। तो ये आप सीधा यहां से परचेस कर सकते हैं, या फिर जैसे भी आपने ऑर्डर में गए, ऑर्डर में जाकर प्लान परचेस करिए। परचेस करने के बाद बहुत जरूरी स्टेप है, परचेस करते ही हमारा WhatsApp number 7230005333, इस पे व्हाट्सएप करिए। ये व्हाट्सएप नंबर है, व्हाट्सएप करके आपको क्या बताना है कि हमने परचेज कर लिया है, आपको बताना है। जो बच्चा वेबसाइट से नहीं ऐप से लेना चाहता है तो अभी आपको ऐप बताया था NEETkakaJEE ऐप, वहीं जाना है, स्टोर में जाना है, ऑल कोर्सेज, टॉप कोर्सेज, और वहां पे NEET paid counselling plan one plan two है, वहां से भी आप परचेस कर सकते हैं। वेबसाइट हमने इसलिए बताया क्योंकि ईजी होता है प्रोसेस। तो ये आप परचेस करने के बाद लेकिन इस पे व्हाट्सएप जरूर करना है, व्हाट्सएप करके बताना है कि हमने परचेस कर लिया है। चैनल सब्सक्राइब रखिए और नीचे लिंक पे जाकर के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है Telegram का, उसको जरूर ज्वाइन करके रखिए, जिससे कोई वीडियो आप मिस ना करें। आने वाले टाइम में और भी बेस्ट कंटेंट जो भी आपको चाहिए लेकर के आते रहेंगे। वो सारी चीजें जो इंटरनेट पे कहीं डायरेक्टली नहीं है, यूट्यूब पे कहीं नहीं है, हम आपको देते रहते हैं टाइम टू टाइम। तो बहुत अच्छे से नीट का एग्जाम दीजिए और अच्छे medical कॉलेज में पहुंच जाइए। All the best for NEET exam. Thank you.